Unacademy. Let's crack it.
Hello friends, मैं akanksha sharma GK with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम भूगोल के मेंस का प्रश्न पढ़ने वाले हैं। बहुत आसान तरीके से, बहुत सरल शब्दों में विद डायग्राम हम ये आंसर पढ़ेंगे। क्वेश्चन है, नदी अपरदन से आप क्या समझते हैं और जब नदी अपरदन होता है तो कौन-कौन सी स्थलाकृतियाँ बनती हैं। इसमें स्थलाकृतियाँ मतलब स्थल से जो आकृति बनती हैं उनका हमको सचित्र वर्णन करना है। विथ फ्लो चार्ट पढ़ेंगे हम, विद डायग्राम पढ़ेंगे, ताकि हमें जो आंसर लिखेंगे उसमें हमको पूरा मार्क्स मिले। मुख्य परीक्षा उत्तर लेखन में भूगोल का ये प्रश्न बैंक है। भूगोल की प्लेलिस्ट में आपको इसके और आंसर मिल जाएंगे, तो आप वहाँ देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारे भूगोल के नोट्स लेना चाहते हैं, सिंगल भी आपको मिल जाएगा, और अगर आप हमारा पूरा पैकेज लेना चाहते हैं पेपर फर्स्ट से पेपर सिक्स तक, तो वो भी आपको मिल जाएगा, जिसकी डिटेल लास्ट में आपको दे दी जाएगी। एक और क्वेश्चन में फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टा मोजो की लिंक देके मिलेगी, इसमें कुछ पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी और बाकी सभी सब्जेक्ट की सॉफ्ट कॉपी अगर आप लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरा पूरा पैकेज लेना चाहते हैं प्री का, मेंस का, सॉल्ड पेपर का विद थ्री मार्कर की ट्वेल्व कॉपी का, तो वो भी आप ले सकते हैं। हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी दोनों में ही उपलब्ध है। और whatsupgroup से जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए whatsupgroup से जुड़ सकते हैं, जिससे आपको वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा और इम्पोर्टेंट पीडीएफ आपको वहाँ पर मिलती रहेगी। पहला क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है पहला, क्या नदी अपरदन से आप क्या समझते हैं, इससे बनी स्थलाकृतियों का वर्णन करो। सबसे पहले हम देखते हैं कि अपरदन क्या होता है। अपक्षय से विखंडित पदार्थों को, अपक्षय मतलब कि जैसे कि ये चट्टान है और ये चट्टानें टूट गई, टूटती गई, टूटती गई, तो ये छोटे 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 ऐसे टुकड़े हो गए, है ना। तो अपक्षय से विखंडित पदार्थों को नदी, हिम नदी, वायु आदि के द्वारा बहा ले जाने तथा चट्टानों के घिसने, टूटने तथा खंडित होने की क्रिया अपरदन कहलाती है। अपरदन का मतलब होता है चट्टानों का टूटना, वो रेत जो बनती है, कंकड़ बनते हैं, वो अपरदन प्रक्रिया के द्वारा ही बनते हैं। अपक्षय से विखंडित पदार्थों को, अपक्षय मतलब क्षय हो रहा है, किसी का कोई टूट रहा है, तो उससे जो पदार्थ होते हैं उन पदार्थों को छोटे छोटे, अब पानी आया, बारिश आई, कंकड़ उसमें नदी के द्वारा बह गए, हिम नदी के द्वारा, वायु के द्वारा छोटे छोटे कण बह के चले गए, तो वो जो प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है, अपरदन कहलाती है। ये नदी घाटी की परिच्छेदिका है, जो इस प्रकार से नदी घाटी की परिच्छेदिका बनती है, जो नीचे कण इकट्ठे हो जाते हैं। अब हम पढ़ते हैं जो हमारा मेन क्वेश्चन है, नदी द्वारा बनी स्थलाकृतियाँ।
बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे ये सिंगल भी पूछा जाता है, वी आकार की घाटी को समझाओ, पाँच या छः नंबर में आपसे ये सिंगल भी पूछ सकते हैं और आपसे ये फिफ्टीन या इलेवन मार्क में पूरा भी पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे जो सभी नोट्स बनाए गए हैं इसी प्रकार से हैंड रिटन तैयार है। बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सअप में मैसेज में मुझे पूछते हैं कि आप एक एक, एक पिक्चर दे दीजिए, हम देख लें नोट्स कैसे हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं वीडियो में सेम यही है नोट्स, इसी के द्वारा जिनकी इस जो मेरे नोट्स हैं उन्हीं से ही कुछ पेजेस लेके मैं वीडियो बनाती हूँ। इसके अलावा आपको ग्रुप दिए जाते हैं, ग्रुप में भी आपको अलग-अलग तरीके से आंसर को घुमा के कैसे मेंस में पूछा जा सकता है उन क्वेश्चंस के आंसर भी आपको उन पेड ग्रुप में दिए जाते हैं। आप अगर हमारे साथ एक बार जुड़ते हैं तो आप एग्ज़ाम तक के लिए आप हमेशा आपको एक कंटेंट मिलता रहेगा नोट्स के अलावा भी, जो आपको एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। सबसे पहले वी आकार की घाटी। तो भूतल पर बहने वाली नदियाँ सर्वत्र घाटियों का निर्माण करती हैं। भूतल पर बहने वाली नदियाँ जो धरती के तल पर बहती हैं वो नदियाँ सदैव घाटियों का निर्माण करती हैं। नदी निर्मित इन घाटियों की आकृति वी आकार की होती है। कुछ इस प्रकार की आकृति होती है ऐसी नदियाँ जो भूतल पर बहती हैं। पर्वतीय भागों अथवा नदी की ऊपरी घाटी में घाटी की भुजाएं तीव्र ढाल वाली होती हैं। जो पर्वतीय भाग होते हैं या नदी की ऊपरी घाटी होती है उनकी जो भुजाएं होती हैं वो तीव्र ढाल वाली होती है, मतलब उनका जो ढलान होता है वो कैसा होता है, तीव्र ढाल वाला होता है। तो ये हुई। अब हम इसका एक देखो इस प्रकार से कुछ होती है वी आकार की घाटी, और इनका जो ढलान होता है वो थोड़ा सा नुकीला और तीव्र ढाल वाला होता है। हर आकृति के बाद में हमको एक डायग्राम बना लेना है ताकि हम अपने आंसर्स को स्पष्ट कर सकें कि हम क्या लिख रहे हैं। नेक्स्ट है फिर जलज गर्तिका। इनकी रचना नदी घाटी में ऐसे स्थान पर होती है जहां नदी तल में ठोस चट्टानें बिछी होती हैं। मतलब जलज गर्तिका की रचना नदी घाटी में ऐसे स्थान पर हो जाती है जहां नदी तल में ठोस चट्टानें बिछी होती हैं। ठोस चट्टानें तल पर लुढ़कते हुए, मतलब ठोस चट्टानें मतलब कड़क कड़क चट्टानें पड़ी हुई होती हैं, और ये जो छोटी चट्टानें रहती हैं ये लुढ़कते हुए कंकड़ और रोड़े तलहटी में गड्ढे बना देती हैं। अब जब ये बहुत कठोर होगा, जब ये लुढ़केगी इधर आएगा तो ये यहाँ वाली जगह पे एक गड्ढा बना देगा। ऐसे गड्ढों में कणों के गोल गोल घूमने से गहरे गर्त बन जाते हैं, मतलब गड्ढे से बन जाते हैं। ऐसे गर्तों को हम जलज गर्तिका कहते हैं। नेक्स्ट है गार्ज। सामान्यतः नदी की गहरी और सकरी घाटियों को गार्ज अथवा कंदरा कहा जाता है। गार्ज अथवा कंदरा किसे कहते हैं? नदी की गहरी और सकरी घाटियों को। नदी जो होती हैं उनकी जो गहरी घाटियाँ रहती हैं तल पे और जो सकरी घाटियाँ रहती हैं उनको गार्ज और कंदरा कहते हैं। ऐसी नदी घाटियों के पास अत्यंत ढालू होते हैं, मतलब जो पास किनारे होते हैं वो ढालू हो जाते हैं। सामान्यतः गार्ज की रचना कठोर चट्टानी भाग से होती है। इस प्रकार की रचना गार्ज की होती है। ये हमने डायग्राम में शो किया कि गार्ज कुछ इस प्रकार से होते हैं ढलान वाले।
अब है कैनियन। कैनियन क्या होता है? कैनियन गार्ज का ही बड़ा रूप होता है। गार्ज जो ढलान वाले होते हैं, जो हमने ऐसा ये पढ़ा, उसका ही बड़ा रूप क्या होता है? गार्ज होते हैं, सॉरी कैनियन होते हैं। शुष्क जलवायु वाले पहाड़ी, ऊंचे और पठारी भागों में जब नदी घाटी के चौड़े होने की अपेक्षा गहरे होने की क्रिया तेज होती है तो इसके अंदर कैनियन की रचना होती है। गार्ज का रूप बड़ा होता है। शुष्क जलवायु वाले पहाड़ी, ऊंचे और पठारी भागों में जब नदी घाटी के चौड़े होने की अपेक्षा गहरे होने की क्रिया तेज होती है तो इसके अंदर कैनियन की रचना होती है। देखिए इस प्रकार से कुछ कैनियन होते हैं, ये इस प्रकार से गहरे खड्डे का निर्माण करते हैं और इस प्रकार से नदी का प्रवाह होता है। तो ये इस प्रकार से कैनियन का चित्र बनेगा। कैनियन इस प्रकार से होता है। अलग से भी आपसे पूछा जा सकता है कैनियन क्या होता है, तो आपको कैनियन का लिख के कि गार्ज का बड़ा रूप है, जो ऊंचे पठारी भागों में नदी घाटी के चौड़े होने की अपेक्षा गहरे होने, मतलब नदी जो घाटी होती है वो इस प्रकार से हो जाती है, गहरी हो जाती है, जिसके अंदर खड्ड या कैनियन का निर्माण होता है। नेक्स्ट है जलप्रपात। जलप्रपात क्या होता है? तो ऊंचे शैल शिखरों से जब बहती हुई नदी आती, जब बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं तो जब उनसे बहती हुई नदी आती है तो धरातल की प्रारंभिक असमानता के कारण, तो धरातल क्या है, कहीं ऊंचा है कहीं नीचा है, तो धरातल की प्रारंभिक असमानता उसके मार्ग में जलप्रपात बन जाते हैं। अब कुछ पानी इधर आएगा, कुछ पानी इधर आएगा, कुछ, तो वो क्या हो जाता है, एक जलप्रपात का रूप ले लेता है, जलप्रपात बन जाते हैं। कभी-कभी नदी प्रवाह के मार्ग में जब कठोर चट्टानों की परत बिछी हुई दिखती है तो जल प्रवाह उसे क्या होता है, काट नहीं पाता। तो जल का प्रवाह कठोर चट्टानों को काट नहीं पाता, मतलब उसको बह, उसको काट के निकल नहीं पाता और उसके ऊपर से यकायक नीचे गिरने लगता है और चट्टान के ऊपर से गिरने लगता है। प्रवाह की इस असमानता को जिसमें जल ऊपर से नीचे गिरता है, जलप्रपात कहलाता है। कुछ इस प्रकार से जलप्रपात रहता है कि चूना पत्थर रहते हैं, ये चट्टाने हैं, ये डोलामाइट है। अब ये अलग-अलग प्रकार की चट्टानें आपको दिख रही हैं। अब एकदम नीचे कठोर चट्टान पड़ जाती है तो पानी क्या होता है, उसको नीचे काट के निकल, तो उसके ऊपर से यहाँ इनको काट नहीं पाता तो उनके ऊपर से ही बहने लगता है। ऊपर से ये बहने लगता है तो ये क्या कहलाते हैं, जलप्रपात कहलाते हैं। ये जलप्रपात आपको पाँच या छः नंबर में भी पूछा जा सकता है, तो आपको उसमें भी ऐसा इसी प्रकार से लिख देना है चित्र बना के। फिर है छिपरिका। घाटी के किसी भाग में नदी के वेगपूर्ण बहाव को छिपरिका कहते हैं। मतलब घाटी का कोई भाग है उसमें नदी बहुत पूर्ण बहाव से बह रही है, उसको छिपरिका कहते हैं। ये नदी की तलहटी ढाल के यकायक तीव्र हो जाने पर बनते हैं। मतलब तलहटी ढाल के यकायक जब तीव्र हो जाता है तब ये बनते हैं। जल प्रवाह का ढाल अधिक खड़ा होता है तो इसे महाजलप्रपाती कहते हैं। जब जल प्रवाह का ढाल बहुत ज़्यादा खड़ा हुआ हो जाता है तो उसे हम महाजलप्रपाती कहते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का क्वेश्चन और ये भूगोल की फ़ाइल है। इस प्रकार की फ़ाइल आपको ये नोट्स में मिलेगी। और और फ्रेंड्स, ये हमारे मध्य प्रदेश स्पेशल का पैकेज है जिसमें आपको चार फाइल मिलेंगी मध्य प्रदेश स्पेशल में। ये करंट अफेयर की बारह फाइल का पैकेज है जिसमें आपको सॉरी थ्री मार्कर की बारह फाइल का पैकेज है जिसमें आपको थ्री मार्कर के बारह फाइल मिलेंगी। और ये मेरा पूरा पैकेज है prelims, mains plus three marker plus solve paper plus twenty twenty two paid group और प्लस टेस्ट सीरीज़ ही आपको पंद्रह हज़ार रुपये में इसकी पूरी हार्ड कॉपी है। और सॉफ्ट कॉपी अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको प्रीलिम्स का नहीं मिलेगा, बाकी सभी के सॉल्व सॉफ्ट कॉपी आपको मिल जाएगा, तो आप ले सकते हैं। यह हमारा प्रीलिम्स का पैकेज है, चूँकि प्रीलिम्स आने वाला है तो आप लोग तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। मैं स्ट्रैटेजी जल्दी ही आपके लिए लेके आती हूँ। whatsupgroup से जुड़ जाइएगा फ्रेंड्स, ताकि आपको सभी वीडियोस का इन्फॉर्मेशन मिलता रहे और आपको आ, सभी डिटेल मिलती रहे जो मैं देती हूँ। इसके अलावा भी एक और ज़रूरी सूचना मैं आपको देना चाहती हूँ। फ्रेंड्स, आप Unacademy एक, एक नया फ्री प्लान लॉन्च किया है एक दिसंबर से, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इस प्लान में आपको क्या मिलेगा? इस प्लान में आपको 500 प्लस फ्री लाइव क्लास मिलेंगी। हर क्लास के साथ आपको लाइव मतलब डाउट क्लियर सेशन रहेगा जिसमें आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। एमपी के टॉप एजुकेटर, इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा डेली और वीकली free live mock test दे सकते हैं, जिसके पास कारण जिसके पास आपको एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा। स्कोर कार्ड से आप अपनी स्थिति जान सकते हैं। इसके अलावा आपको अलग अलग चार डिफरेंट एग्जाम्स के लिए ये आपको दिया जाएगा, जैसे कि M P P S C prelims M P police police constable, M P S I और एम पी जेल प्रहरी। इसके अलावा फ्री लाइव क्विज रहेंगे, ट्वेंटी के प्लस क्वेश्चन रहेंगे जो हर सब्जेक्ट के कवर रहेंगे। टी ट्वेंटी सीरीज़ रहेगी। टी ट्वेंटी सीरीज़ में क्या होगा, जो हर सोमवार से शनिवार आठ बजे से रहती है। इसमें आपको पेपर एनालिसिस किया जाएगा टॉप एजुकेटर के द्वारा। ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मिनट में आपको इसमें सॉल्व करना है। इसके अलावा स्पेशल इवेंट और और भी बहुत कुछ आपको दिया जाएगा। आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है Unacademy और जो भी कोर्स आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपना रेफरल कोड डालना है। यहाँ पर रेफरल कोड के लिए आपको क्या करना है, Akanksha capital A K A N K S H A dot G K आप रेफरल कोड डालेंगे तो आपका जो अनलॉक हो जाएगा और यहाँ से आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। अनलॉक में आपको ये होगा कि प्लग अगर रेफरल कोड में ये होगा कि अगर आप प्लस कोर्स ज्वाइन करते हो तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। After entering your code learner can access the free product. जैसे ही आप कोड एंटर करेंगे आपको अंदर पहुँच जाएंगे। ये फ़ी का subscription है, आप देख सकते हैं one month, three month, six month, twelve month और ट्वेंटी फोर, जो भी आप लेना चाहते हैं subscription ले सकते हैं। जो आपको इसमें थ्री मंथ में आपको सेवनटीन परसेंट और सिक्स मंथ में आपको ट्वेंटी सेवन परसेंट और ट्वेल्व मंथ में आपको फिफ्टी फोर परसेंट और ट्वेंटी फोर मंथ में आपको सिक्सटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट दिया जा रहा है। तो आज ही आप Unacademy ऐप इंस्टॉल करके और Unacademy इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा पढ़ सकते हैं। Okay friends, thank you.